नमस्कार, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। आज फिर मैं आपके लिए लेटेस्ट न्यू पंद्रह क्वेश्चन लेके आया हूँ जो कि General Science के। और जैसे कि आपको पता है हमारे General Science की सीरीज चल रही है मिशन रेलवे के नाम से, तो उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं और आज के लिए आपके लिए फिर से न्यू पंद्रह क्वेश्चन लेके आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। और उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। क्योंकि हमारा मेन टारगेट है कोई सा भी एग्जाम हो जहाँ General Science की बात की जाएगी तो उस एग्जाम की खोपड़ी में हमें क्या करना है, छेद कर देना है और सारे क्वेश्चन सही करके आने हैं। मात्र दस मिनट की क्लास होती है डेली और इसी से ही हमें डेली दस दस मिनट करेंगे, कंटिन्यू रहेंगे तो आप एक दिन खुद रियलाइज करोगे कि हमारा General Science कितना इम्प्रूव हो चुका है। तो चलो आज के पंद्रह क्वेश्चन देखते हैं कौन से वो न्यू पंद्रह क्वेश्चन है। सबसे पहले क्वेश्चन की बात करें, एल्यूमिना का विद्युत अपघटन करने पर एनोड पर कौन सी गैस जमा हो जाती है? एल्यूमिना का अगर हम विद्युत अपघटन करेंगे, एल्यूमिनियम का या एल्यूमिना का, तो एनोड और कैथोड आपको पता है दो होते हैं हमारे उसके अंदर। तो इसमें पूछा है कि एनोड पर कौन सी गैस जमा होएगी, तो, तो carbon dioxide, oxygen, oxygen gas, nitrogen gas और हाइड्रोजन गैस। तो उसके ऊपर जो गैस जमा होगी वो ऑक्सीजन गैस जमा हो जाएगी। Option B is the right answer हो जाएगा। Option B is the right answer. Next question की बात करें, इस्पात में कितना प्रतिशत कार्बन होता है? इस्पात होता है हमारा, उसमें कितना प्रतिशत कार्बन पूछा है आपसे, चार परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट, तीन परसेंट। तो इस्पात में दो परसेंट कार्बन होता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। रक्त का दाब मापन किस यंत्र से किया जाता है? जो रक्त होता है, जो ब्लड प्रेशर होता है, उसका दाब हम किस यंत्र द्वारा मापते हैं? आपने देखा होगा कि जब हमारे घरों में या हम हॉस्पिटल में जाते हैं, डॉक्टर मिलता है हमें, जब हम बीपी चेक करवाते हैं, ब्लड का सर्कुलेशन चेक करवाते हैं, तो जो चेक करने वाला उनके पास जो डिवाइस है उसको क्या बोलते हैं? पायरोमीटर, एनोमोमीटर, सी सी सिफगमोमो सिफगमोमेनोमीटर या गैल्वेनोमीटर। इसका राइट आंसर होगा option C is the right answer, sphygmomanometer. Sphygmomanometer थोड़ा सा नाम अजीब तरह का है, बट बार बार दो तीन बार रिवाइज करोगे स्फिग्मोमैनोमीटर तो आपके याद हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
छींकने से दिल की धड़कन कितने सेकंड के लिए रुक जाती है, फिर से शुरू हो जाती है? जब हम छींक लेते हैं तो हमारा जो हार्ट बीट होती है, हृदय की जो धड़कन होती है, वो रुक जाती है और जब उसके बाद वो फिर से स्टार्ट हो जाती है। तो जब छींक आए तो ज़्यादा लगातार छींक आए तो सोच समझ के छींक भी लेनी है और ध्यान रखना कि छींकने से हार्ट रुक रहा है, हृदय की सेकंड हार्ट बीट रुक रही है। वो कितने सेकंड रुकती है? एक सेकंड, सात सेकंड, चार सेकंड, तीन सेकंड। तो सही ऑप्शन क्या होगा? राइट आंसर होगा option A is the right answer. एक सेकंड के लिए हमारा हार्ट रुक जाता है, फिर से दोबारा काम करना स्टार्ट करता है, कंटिन्यू हो जाता है। तो छींकने पे भी हार्ट हमारा रुकता है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? जहां पक्षियों से संबंधित अध्ययन होता है वो विज्ञान की कौन सी शाखा होती है, उसको क्या बोलते हैं? सिस्मोलॉजिस्ट, ओस्टियोलॉजिस्ट, ओप्टी ऑप्टिक्स या ऑर्थिनोलॉजिस्ट। जहां पक्षियों की अध्ययन होते हैं, जहां पक्षियों की बात होती है, उस विज्ञान को हम बोलते हैं ओस्टियोलॉजिस्ट बोलते हैं। क्या? Option B is the right answer, osteologist बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किसकी वेध क्षमता अधिक होती है? जो आपको चार ऑप्शन दिए हैं, न्यूट्रॉन, बीटा किरणें, अल्फा किरणें, गामा किरणें, इनमें चारों में किसकी वेधन क्षमता सबसे अधिक होती है? तो गामा किरणें होती है, उनकी वेधन क्षमता सबसे अधिक होती है। Option D is the right answer हो जाएगा, option D is the right answer. Next question की बात करें, ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? ट्रेडमिल टेस्ट है वो कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? गुर्दा, फेफड़ा, हृदय, पैर। तो option A is the right answer. गुर्दा से जो चिकित्सा से रिलेटेड होता है, गुर्दा उपचार या गुर्दा रोग से संबंधित होता है हमारा, वो कौन, सॉरी, ट्रेडमिल टेस्ट होता है, वो गुर्दा से रिलेटेड जो हमारा चिकित्सा संबंधित होता है वो कौन सा होता है? ट्रेडमिल टेस्ट होता है। Option A is the right answer. Next question की ओर बढ़ते हैं। धातु के बर्तन में खाना बनाया जाता है क्योंकि वह उष्मा का क्या होता है? अर्धचालक, कुचालक, चालक, चालक और सुचालक दोनों। तो आपको पता है जो धातु के बर्तन होते हैं उनमें ही हम खाना बनाते हैं। अगर हम कोई कुचालक वस्तु में के अंदर खाना बनाएंगे तो वो क्या है कि एनर्जी ट्रांसफ़र ही नहीं होगी, वो गर्म ही नहीं हो पाएगा। तो धातु के ही बर्तन क्यों लेते हैं? क्योंकि वो उष्मा के सुचालक होते हैं, अच्छे चालक होते हैं, तभी हम उनके बर्तनों में खाना बनाते हैं, जिससे हमारा मसाला या खाना गर्म होता है, पकता है और गर बन जाता है। और उसके जो हत्ते होते हैं पकड़ने के लिए हम बनाते हैं, वो किसके लगाते हैं? कुचालक के लगाते हैं, लकड़ी वगैरह या रबर के लगाते हैं, जिससे हम वो गर्म ना हो और हम उसको आसानी से पकड़ सकें। ये भी आपको याद रखना है।
तो option C is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करती है? सिल्वर, पोटेशियम, लेड, सोना। तो इनमें से जल के साथ अभिक्रिया करने वाली धातु कौन सी है? पोटेशियम होती है। Option B is the right answer हो जाएगा। पोटेशियम जल के साथ अभिक्रिया करती है, ठीक है। दस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। आयनिक यौगिक का गलनांक और क्वथनांक क्या होता है? उच्च होते सामान्य, निम्न, सभी कथन सत्य है। तो जो आयनिक यौगिक होते हैं उनके क्वथनांक और गलनांक हमेशा क्या होते हैं? उच्च होते हैं। Option A is the right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन ऑक्सीकरण नहीं है? इनमें कौन सा ऑक्सीकरण नहीं है? भोजन का पचना, अवक्षेपण, श्वसन, दहन। तो option B is the right answer. अवशोषण क्या है? ऑक्सीकरण नहीं होता है, आपको याद रखना है। Option B is the right answer. Next question की ओर बढ़ते हैं। नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने से दही जैसे पदार्थ उत्पन्न होते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? आपको पता है जो हमारा नमक का घोल है उसमें सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पे दही जैसा पदार्थ बन जाता है, तो ये कौन सी अभिक्रिया है? उदासीकरण, संयोजन, अवक्षेपण, विस्थापन। तो ये अभिक्रिया कौन सी होती है? उदासीकरण अभिक्रिया होता है। Option A is the right answer हो जाएगा। Option A is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? आपको बता रहे हैं संक्षारण अवक्षेपण की, उपचयन की, संयोजन की, अपचयन की। तो ये किस प्रकार की अभिक्रिया है? ये है अपचयन की अभिक्रिया, सॉरी उपचयन की अभिक्रिया है। Option B is the right answer. अपचयन की अभिक्रिया, किसकी? अपचयन की। और आज का हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन क्या है? किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? ऑक्सीजन का अनुपात बढ़ रहा है तो विस्थापन अभिक्रिया है, ऊष्माशोषी अभिक्रिया, उपचयन अभिक्रिया, अपचयन अभिक्रिया। ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है, तो वो क्या कहलाती है? उपचयन कहलाती है। इसको क्या बोलते हैं? उपचयन होता है, ठीक है। इंक्रीज हो रहा है तो उपचयन होती है वो, और जो डिटेक्शन होता है, डिक्रीज होती है, वो क्या होती है? अपचयन होती है। तो यहाँ हमारा option C is the right answer हो जाएगा, C is the right answer. और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस सीरीज का, पंद्रह नंबर क्वेश्चन इस वीडियो का। निम्नलिखित में कौन सी अभिक्रिया के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं? ऑक्सीकरण और अवकरण, संयोजन और विघटन, उदासीकरण और विस्थापन, अवक्षेपण और विस्थापन। उस अभिक्रिया के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं, तो वो उदासीकरण और विस्थापन अभिक्रिया के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं। तो option C is the right answer. तो ये हमारे आज के लेटेस्ट न्यू पंद्रह क्वेश्चन थे। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए हैं। तो पसंद आए हैं तो वीडियो को शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक करना न भूलें। तो इसी तरह की लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए कोई भी एग्जाम से संबंधित न्यूज हो, जॉब अपडेट हो, उस वो भी हमारी द्वारा यहाँ पे दी जाती है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कल मिलते हैं नई क्लास के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक आप मेरे साथ जुड़े रहें। जय हिंद, धन्यवाद।